कक्षा आठवीं, विषय स्वागत जिंदगी, welcome life, पाठ नंबर पाँच, जानवरों के प्रति नैतिकता। पाँच पॉइंट एक, मानव और पशु साँझ। कुछ ऐसे जानवरों के नाम बताइए जो मनुष्य के पुराने साथी हैं, और हमें यह भी बताएं कि प्राचीन काल में मनुष्य ने उनका उपयोग कैसे किया। क्रमांक पशु उपयोग। नंबर एक, गाय, दूध प्राप्त करने के लिए। नंबर दो, बैल, हल चलाना और पशु गाड़ी खींचने के लिए। नंबर चार, ऊंट, रेगिस्तान में सवारी करने के लिए और पशु गाड़ी को खींचने के लिए। नंबर पाँच, घोड़ा, टांगा चलाने के लिए, सवारी के लिए, गति के लिए। आइए नीचे के रिक्त स्थानों को भरकर मानव संसार और पशु जगत के बीच समानताएं जानने का प्रयास करें। शब्द बॉक्स: दर्द, परिवार, प्यार, सांस, खुशी, लगाव, रोना। नंबर एक, जानवर भी इंसानों की तरह ही सांस लेते हैं। नंबर दो, वे एक इंसान की तरह ही दर्द महसूस करते हैं। नंबर तीन, वे हमारे जैसे ही खुश होते हैं। नंबर चार, दर्द होने पर जानवर भी रोते हैं। नंबर पाँच, उनका एक इंसानों की तरह परिवार होता है। नंबर छः, वे हमारी तरह ही दूसरों से प्यार और लगाव करते हैं। क्या तुम मुझे बता सकते हो? नंबर एक, किस तरह जानवर हमसे कमतर हैं? उत्तर, मनुष्य का मस्तिष्क अधिक विकसित होता है, जबकि पशुओं का मस्तिष्क कम विकसित होता है। मनुष्य अपने विचारों को भाषाओं की सहायता से व्यक्त कर सकता है, जबकि जानवरों के पास केवल कुछ ध्वनियाँ और हाव भाव होते हैं। जानवरों में दूरदर्शिता नहीं होती है, वे शायद ही कभी भविष्य के बारे में सोचते हैं। जानवर इंसानों की तरह तकनीक का इस्तेमाल नहीं कर सकते। नंबर दो, जानवरों में हमसे ज़्यादा कौन से गुण होते हैं? उत्तर, जानवरों में गंध सूंघने की शक्ति अधिक होती है।
वे पृथ्वी के थोड़े से कंपन को महसूस कर सकते हैं। जानवरों की सुनने की क्षमता भी अधिक होती है। पशु अधिक शक्तिशाली होते हैं। जानवर इंसानों से कम बीमार होते हैं। जानवर जल्दी जवान हो जाते हैं। जानवर इंसानों से भी ज़्यादा वफादार होते हैं। जानवरों में इंसानों की तुलना में अधिक धैर्य होता है। वे अपनी भूख के अनुसार ही खाते हैं। जानवर इंसानों से ज़्यादा गर्मी, सर्दी सहन कर सकते हैं। पाँच पॉइंट दो, प्रत्येक प्राणी विशेष है। जिन जानवरों को आप पसंद करते हैं और नापसंद करते हैं, उन जीवों के नाम और कारणों को लिखिए जिन्हें आप अपने आसपास देखते हैं। क्रमांक पशु या जीव जो मुझे पसंद है। कारण। नंबर एक, गाय, भैंस, बकरी, दूध मिलता है। नंबर दो, कुत्ता, पहरे के लिए कुत्ता वफादार होता है। नंबर तीन, घोड़ा, सवारी करने के लिए। नंबर चार, बैल, बैलगाड़ी खींचने के लिए। नंबर पाँच, गधा, वजन ढोने के लिए। क्रमांक पशु या जीव जो मुझे पसंद नहीं है। कारण। नंबर एक, बिल्ली, संक्रमण का डर। नंबर दो, सांप, सांप के काटने का डर। नंबर तीन, भेड़िया, मारकर खा सकता है। नंबर चार, शेर, खतरनाक होता है, मार भी सकता है। नंबर पाँच, चीता या टाइगर, खतरनाक, मार भी सकता है। जिस जानवर या प्राणी को आप नापसंद करते हैं उसमें कोई अच्छी चीज या लाभ खोजने की कोशिश करें और नीचे लिखें। नंबर एक, बिल्ली। जिस घर में बिल्ली होती है वहाँ चूहे नहीं रह सकते। नंबर दो, सांप। सांप का जहर बेचकर धन की प्राप्ति हो सकती है। सांप के जहर का इस्तेमाल कई तरह की दवाएं बनाने में किया जाता है। नंबर तीन, शेर या सिंह। शेर की खाल बहुत कीमती होती है। पाँच पॉइंट तीन, मानव उद्देश्य बनाम पशु। क्या आप हमें बता सकते हैं कि आज जानवरों का उपयोग किन उद्देश्यों के लिए किया जाता है? क्रमांक प्राप्त वस्तु, क्या उस वस्तु को प्राप्त करना सही है? नंबर एक, दूध, हाँ सही है। नंबर दो, मांस, नहीं। नंबर तीन, अंडे, नहीं। नंबर चार, त्वचा, चमड़ी, अगर त्वचा मरे हुए जानवर की है तो यह सही है। नंबर पाँच, हड्डियाँ या दांत, सही है अगर यह मरे हुए जानवर की हैं तो। नंबर छः, शक्ति, कुछ हद तक सही, हालांकि जानवर को खाना अच्छी तरह देना चाहिए। नंबर सात, रखवाली, सही। मानव गतिविधियों और मनुष्य के साथ उनके संबंधों से जानवरों को होने वाले संकट को देखते हुए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। प्रश्न नंबर एक, मानव द्वारा पशुओं के प्रयोग से पशुओं को लाभ हुआ है या हानि हुई है? अपने उत्तर के लिए तर्क करें। उत्तर, मनुष्य द्वारा पशुओं के उपयोग से पशुओं को नुकसान हुआ है क्योंकि मनुष्य ने उन्हें गुलाम बनाया है और उन्हें प्रताड़ित किया है। प्रश्न नंबर दो, मनुष्य को जानवरों का मानव प्रयोजनों के लिए उपयोग करने का क्या अधिकार है? उत्तर, यदि हम मानवता की दृष्टि से सोचें तो मनुष्य को जानवरों को मानव प्रयोजनों के लिए उपयोग करने का कोई अधिकार नहीं है। प्रकृति ने हर प्राणी को स्वतंत्रता दी है। प्रत्येक प्राणी स्वतंत्र रहना पसंद करता है। प्रश्न नंबर तीन, क्या जानवरों को अपने प्राकृतिक वातावरण में रहने का अधिकार होना चाहिए? उत्तर, हाँ, जानवरों को अपने प्राकृतिक वातावरण में रहने का अधिकार होना चाहिए। मनुष्य को जानवरों पर अत्याचार करने, उन्हें गुलाम बनाकर रखने का कोई अधिकार नहीं है। प्रश्न नंबर चार, मानव विकास एवं आधुनिकीकरण से पशुओं को हुए नुकसान की व्याख्या कीजिए। उत्तर, मानव विकास और आधुनिकीकरण के कारण वनों की कटाई ने जानवरों के लिए जंगलों में रहना मुश्किल बना दिया है। इंसानों की खातिर जानवरों को मारा जा रहा है। जानवरों के लिए इससे बड़ा नुकसान और क्या हो सकता है।
पाँच पॉइंट चार, पशुओं की सुरक्षा और जिम्मेदारी। नंबर एक, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़कर बताएं कि उस जानवर या पक्षी के साथ क्या गलत हो रहा है और इसे कैसे रोका जा सकता है। नंबर एक, पिंजरे में कैद तोता। प्रत्येक प्राणी मुक्त होना चाहता है। तोतों को भी आज़ादी चाहिए, मीठी चूरी नहीं। हमने तोते को पिंजरे में कैद करके उसकी आज़ादी खो ली। नंबर दो, सड़कों पर आवारा जानवर। हमने दूध पिया, जब जानवर ने दूध देना बंद कर दिया तो हमने उसे घर से निकाल दिया। अब ये आवारा जानवर ट्रकों, वाहनों की चपेट में आ रहे हैं, भूखे मर रहे हैं। नंबर तीन, चूहों, खरगोशों आदि पर दवाओं का परीक्षण, बिना किसी अपराध के सजा। नंबर चार, पतंग की डोर से घायल पक्षी। निर्दोष पक्षी मनुष्य के आनंद, स्वाद और मनोरंजन के कारण दंड भुगतते हैं। नंबर पाँच, खच्चरों, ऊँटों और अन्य जानवरों के द्वारा भार खींचना। मनुष्य अपने लालच के लिए ऊँटों और अन्य जानवरों को गुलाम बनाता है, अधिक काम लेता है और कम खाना देता है। नंबर छः, मांस और अंडे के लिए पाले जाते मुर्गे मुर्गियां। मुर्गे मुर्गियां भी जीना चाहते हैं, अपना परिवार बनाना चाहते हैं, लेकिन स्वार्थी लोग उन्हें और उनके बच्चों को अपने स्वाद के लिए मार देते हैं। अंडे में बच्चा पानी में उबालने पर पैदा होने से पहले ही बेरहमी से मार दिया जाता है। नंबर सात, सर्कस में इस्तेमाल होने वाले जानवर। स्वतंत्रता खो जाती है और मनुष्य उन्हें कर्तव्य सिखाने के लिए उन पर अत्याचार करता है और उन्हें भूखा भी रखता है। नंबर दो, निम्नलिखित पंक्तियों को पढ़िए और अपनी आवश्यकता के अनुसार कहानी को पूरा कीजिए। मयंक अपने दोस्त कीर्त के साथ घूम रहा था। अचानक उसने सड़क पर एक पिल्ले के रोने की आवाज़ सुनी। पिल्ले का भाव है कतूरा, भाव कुत्ते का बच्चा।
उसने देखा कि कुछ शरारती बच्चे पिल्ले को छेड़ रहे हैं। पिल्ला घायल हो गया। मयंक और उसके दोस्त ने नटखट बच्चों से पिल्ले को बचाया और उन्हें ऐसा ना करने के लिए कहा, लेकिन जब शरारती बच्चे नहीं माने तो दोनों दोस्त पिल्ले को अपने घर ले आए। उन्होंने पिल्ले के घाव को डिटॉल से साफ किया, दवा लगाई और पट्टी बांध दी। कुछ ही दिनों में पिल्ला ठीक हो गया। समय के साथ वह पिल्ला बड़ा हो गया। वह एक सुंदर कुत्ता बन गया। एक बार मयंक और उसके दोस्त का दूसरे लड़कों से झगड़ा हो जाता है। मयंक और उसका दोस्त बुरी तरह घायल हो गए। ऐसे में वही कुत्ता मयंक और उसके दोस्त के दुश्मनों को डराता है और मयंक और उसके दोस्त की जान बचाता है। निष्कर्ष, कर भला हो भला, अंत भले का भला। शिक्षक की ओर से विद्यार्थी को विशेष सुझाव। प्रिय विद्यार्थियों, हमें जानवरों पर अत्याचार नहीं करना चाहिए। हमें अपने मुंह के स्वाद के लिए उन्हें नहीं मारना चाहिए। उनका भी एक परिवार होता है, उन्हें भी दर्द और पीड़ा होती है। क्या होगा अगर कोई हम पर ऐसा अत्याचार करे तो? जानवरों ने हमेशा इंसान को कुछ ना कुछ दिया है। हमें जानवरों, पक्षियों, पेड़ों पर अत्याचार नहीं करना चाहिए। यह भूमि ना केवल हमारी है बल्कि उनकी भी है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप कभी भी जानवरों और पक्षियों के प्रति क्रूरता के भागीदार नहीं होंगे। धन्यवाद। निवेदन, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक निवेदन स्वीकार करें, अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से कोई अच्छी जानकारी प्राप्त हुई है तो कृपया channel Dinesh education and sports को सब्सक्राइब अवश्य करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल के आइकन को दबाकर ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा ताकि आप हर नई वीडियो का मैसेज सबसे पहले प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।
दोस्तों,
ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੈਨਲ ਤੇ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਹਿਸਟਰੀ, ਐਨਵਾਇਰਮੈਂਟ, ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ, ਕਰੋਨਾ ਕੇਅਰ ਆਦਿ ਅਨੇਕਾਂ ਟੌਪਿਕਸ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ। YouTube ਦੀ ਸਰਚ ਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ Dinesh education and sports ਲਿਖਣਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪੇਜ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਹਦੇ ਉੱਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ Dinesh education and sports ਤੇ ਹੇਠਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਚੈਨਲ ਖੋਲ੍ਹ ਲਿਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀਡੀਓ ਚੱਲੇਗੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆ ਗਈਆਂ। ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਫੋਟੋ ਲੱਗੀ ਹੈ ਹੇਠਾਂ Dinesh education and sports ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦਾ ਬਟਨ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦਾ ਬਟਨ ਨੱਪ ਲੈਣਾ ਇਸ ਨੂੰ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੱਪਾਂਗੇ ਤਾਂ ਤਿੰਨ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਆਲ, ਤਾਂ ਆਲ ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਲੱਗ ਜਾਇਆ ਕਰੇ। ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਲਈ ਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।